ओम ह्रीं अरहम णमो जिनाणम णमो णाण गुरुणम णमो विद्या गुरुणम। वीतराग सर्वज्ञ अरिहंत महाप्रभु का यह पवित्र जिन शासन जयवंत हो। जयवंत हो जगत कल्याणी जिनवाणी। जयवंत हो वीतराग सर्वज्ञ अरिहंत महाप्रभु के पवित्र उपदेश से जो उस चर्या और चारित्र को धारण करके निर्ग्रंथ पंथ की शोभा बढ़ा रहे हैं, ऐसे संपूर्ण निर्ग्रंथ दिगंबर योगी जयवंत हो। वीतराग भगवान ने इस आत्मा के कल्याण का मार्ग हम सबको बतलाया है। उस मार्ग में कल हमने टॉपिक डिसाइड किया था और उस पर बहुत लंबा डिस्कशन आपके सामने रखा था। टॉपिक था who I am and what is my goal, मैं कौन हूँ और मेरा लक्ष्य क्या है। तो आज उसको कंटिन्यू करते हुए फिर आगे चलेंगे। आज का टॉपिक क्या है? आज का टॉपिक है Forgive एंड Forget. क्षमा कैसे करें, इस पर हम क्षमा क्यों करें या माफ़ी क्यों मांगे, इस पर आज हम डिस्कशन करेंगे। तो जो कल का टॉपिक था उसको आगे कंटिन्यू करते हैं कि सबसे पहले हमें ये ध्यान रखना है कि हम मात्र शरीर नहीं हैं। आपको आज तक आपके नाम से बुलाया जाता है। मानो हमने आपको बोला कि वैभव, तो इतने सारे लोगों में केवल एक ही व्यक्ति को लग रहा है कि मुझे बुलाया है। मतलब बाकी सारे के सारे लोगों को ये एक्सपीरियंस में नहीं आता, अनुभव में नहीं आता कि मुझे बुलाया है। मतलब एक पर्टिकुलर एक ही व्यक्ति क्लिक करता है कि वो मैं हूं। लेकिन यदि मैं बोलूं आत्मा, तो आप में से कितने लोगों को क्लिक किया? किसी को भी क्लिक नहीं किया। क्यों नहीं कर रहा है? क्योंकि हम आज तक ये मानते ही नहीं है कि हम आत्मा हैं। हमने हमेशा यही माना है कि जो हमारा पर्टिकुलर नाम है बस वही नाम कंटिन्यू में चल रहा है। इसलिए आज तक हमने ये एहसास नहीं किया कि हमारे इस शरीर और इस ज़िंदगी, इस जीवन के अलावा भी कोई गोल या लक्ष्य हो सकते हैं। जब कुछ है ही नहीं तो फिर ये डिस्कशन क्यों चल रहा है? तो इसीलिए हमें पहले अपने थॉट प्रोसेस को चेंज करना है और चेंज करके अपने आप को उस ओर ले जाना है जो सबको दिखाई नहीं देता। वो कौन है? वो है आत्मा। और वो कहाँ है? तो बार बार हम आपको ये याद दिलाते हैं कि उस आत्मा को कहाँ ढूंढते हैं हम। तो हमने एक फिल्म सीरीज में या एक सीरियल में बहुत अच्छी तरह देखा कि एक लेडीज है, वो वाइट कलर की साड़ी है, बाहर सामने उसके बाल हैं, उल्टे उसके पैर हैं, उसका नाम आत्मा है। ठीक है, वही आत्मा है ना।
बट उससे भी आगे बढ़ना होगा, क्योंकि वो एक काल्पनिक आत्मा है, वो केवल एक इमेजिनेशन है जो रियल लाइफ में है, रियल लाइफ में नहीं है। रियल लाइफ में है तो हम खुद आत्मा है, और जितने हम सब हैं, हम पर्टिकुलर एक एक व्यक्ति आत्मा है, और हम अपनी आत्मा के लिए यहाँ बैठे हैं या उसकी शक्ति के साथ यहाँ बैठे हैं। तो हमें महसूस करना है कि आँखें बंद करने के बाद जिसे हम महसूस कर पाते हैं उसका नाम आत्मा है। आँखें खोलने के बाद जिसे हम अपने आप में महसूस कर पा रहे हैं कि कुछ है, जो संवेदना है, उसका नाम आत्मा है। और मैं एक आत्मा हूं। तब ये जब क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर कि who I am, तो I am a soul, मैं एक आत्मा हूं। इसका बार बार निश्चय करना है और दृढ़ निश्चय करना है। फिर आगे बढ़े थे हम, तो हमने जाना था कि मेरी ये जो आत्मा है, ये आत्मा को किसने बनाया? बेवो भैया, किसने बनाया? किसी ने नहीं बनाया। ठीक, तो इस आत्मा को किसी ने नहीं बनाया। फर्स्ट डिसीजन हमारा हो गया कि नो वन क्रिएटेड मी। ठीक है, किसी ने मुझे नहीं बनाया, तो मैं कैसा हूं? मैं अजन्मा हूं, मतलब मेरा जन्म नहीं हुआ, मैं हमेशा हमेशा से यहां पर हूं। ठीक है, नेक्स्ट, मुझे कोई भी पालने वाला या मेरी रक्षा करने वाला यहां कोई नहीं है, मतलब नो वन प्रोटेक्ट मी। मैं स्वयं हूं जो अपने ही कर्मों के कारण यहां आया हूं, और मैं ही हूं कि अपने ही पुण्य पाप के कारण कष्ट पाता हूं, दुख पाता हूं या अपनी रक्षा कर पाता हूं। Third one, no one can destroy me, कोई मुझे मार नहीं सकता, मतलब मैं अमर हूं। तो मैं कैसा हूं? पहला फर्स्ट स्टेप, मैं आत्मा हूं। ठीक है, उस आत्मा की थ्री क्वालिटीज। फर्स्ट वन, मैं अजन्मा हूं, no one created me. Second one, no one protect me.
No one protects me.
और third one, no one can destroy me, कोई मुझे मार नहीं सकता।
Destroy me.
ये अगदी हमको समझ में आ गया तो हमें पूरा का पूरा भगवान का शासन समझ में आ जाएगा। क्यों? क्योंकि यहीं से यात्रा शुरू होगी, वो यात्रा होगी हमारी। I am the one who have to walk, हमें खुद आगे बढ़ना है। तो हमें जब आगे बढ़ना है तो कहां तक जाना है? वो है हमारा गोल, हमारा लक्ष्य। और हमारा लक्ष्य क्या है? हमारा लक्ष्य है कि भगवान सर्वज्ञ देव ने कहा है कि इस शरीर के अंदर जो आत्मा है वह आत्मा ही भगवान बनती है।
नो वन एल्स, मतलब बाहर कोई और भगवान नहीं है, बल्कि संसार में जो आत्माएँ अनंत कालों से भटक रही थी उनमें से ही कुछ आत्माओं ने अपना कल्याण किया और अपने अल्टीमेट प्योरिटी, अल्टीमेट गोल और अपनी आत्मा के सर्वश्रेष्ठ गुणों को भी प्राप्त कर गए हैं। वे सब भगवान बन गए हैं। और अभी जितने ये यहाँ दिख रहे हैं, बचे हुए हैं, वे सब भी एक टाइम बीइंग पुरुषार्थ के साथ सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक चारित्र को धारण करके भगवान बन सकते हैं। मतलब क्या समझ में आया? मैं एक आत्मा हूं और मैं ही परमात्मा बन सकता हूं। मैं अभी यहां हूं और मुझे यहां तक पहुंचना है। तो ये इसको फिलअप करने के लिए जो रास्ता है उसका नाम है धर्म। यहां से यहां तक पहुंचने के जो टेन स्टेप्स हैं उनका नाम है दशलक्षण। यहां से यहां तक आने का जो पूरा का पूरा रास्ता है उसको कहते हैं धर्म। और उस धर्म को आज हम यहां पर मनाने के लिए आए हैं। तो सबसे पहले आज का धर्म है उत्तम क्षमा। एक एक स्टेप आगे बढ़ेंगे। These are the ten qualities of myself. ये हमारी स्वयं की ही दस गुण हैं, दस लक्षण जिनको हम बोलते हैं। दस मीन्स टेन और लक्षण मीन्स क्वालिटीज। हमारी आत्मा की ही दस विशेषताएं हैं, हमारी आत्मा के ही ये दस गुण हैं। और इन गुणों की एक विशेषता है कि इन्हें बाहर से नहीं लाना पड़ता, बल्कि ये अंदर हैं। क्या ये को बाहर से नहीं लाना होता, ये अंदर हैं। जैसे आपको गुस्सा बाहर से आता है कि क्षमा महसूस करो कि वैभव भैया जब अकेली बैठे हैं, शांति से एक जगह बैठे हैं, तो आपको गुस्सा आएगा? कोई मिलेगा, कुछ बात होगी, कोई इंसिडेंट दिमाग में सेटअप होगा, तब जाके गुस्सा आएगा। ऐसे तो गुस्सा आता नहीं। लेकिन जब हम शांति से कहीं बैठे हैं तो हमें क्षमा फील हो सकती ना। मतलब क्या है कि गुस्सा बाहर से आता है और क्षमा अंदर में होती है। तो जो धर्म है, जो क्वालिटीज हैं, वो बाहर नहीं है, वो हमारे अंदर है। तो हमको क्या करना होता है, जो बाहर से आया है उसे अलग करना होता है। जैसे एग्जाम्पल, एक बर्तन में आपने पानी भरा और पानी को आपने गैस के ऊपर रख दिया, अभी चालू नहीं किया और मानता रख दिया, तो पानी का क्या हुआ? कुछ नहीं हुआ, एज it is. लेकिन जैसे ही आपने गैस चालू किया तो धीरे धीरे वो पानी उबलने लगा, गर्म होने लगा। आपने जैसे ही गैस बंद किया वो पानी ठंडा हो गया। ऐसा होता क्या?
It's take time. मतलब धीरे धीरे वह पानी अपने आप अपने नेचर में, स्वभाव में पहुँच जाता है। बस ऐसे ही यहाँ पे होता है। हम इस संसार में हैं, हम एक प्यूरिफाइड पानी की तरह हैं, लेकिन होगा क्या, हो क्या रहा है कि चारों तरफ कषायें फैली हुई हैं, चारों तरफ गुस्सा को दिलाने वाले बहुत सारे ऐसे इंसिडेंट हैं, वो जैसे ही हम उनके कनेक्शन में आते हैं तो हम खौलने लगते हैं, हम उबलने लगते हैं, हम गर्म होने लगते हैं, और हम गर्म होते होते अपनी स्टेज से पार हो जाते हैं। कई बार बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाता है तो क्या होता है, आँखें लाल, चेहरा एकदम तमतमा जाता है, हाथ पैर कांपने लगते हैं और सारी बॉडी का ब्लड प्रेशर एक नेक्स्ट लेवल पर पहुँच जाता है। ये क्या हो रहा है, जैसे पानी वहाँ गर्म हो रहा है वैसे ही यहाँ हम गर्म हो रहे हैं। ठंडा करने के लिए क्या करना है, गैस को बंद कर दो। बस इतना सा उपाय है कि जिनके निमित्त से क्रोध आ रहा है, जिनके निमित्त से गुस्सा आ रहा है, जिनके निमित्त से परेशानी समस्या आ रही है, उन निमित्तों से स्वयं को दूर कर दो। निमित्तों को दूर नहीं करना। अगर निमित्तों को दूर करने के लिए बैठोगे तो पूरी जिंदगी आप निमित्तों को लड़ते रहोगे, तो वो ऐसा हो जाएगा कि पत्थर से सिर मारते रहे, लास्ट में मिला कुछ नहीं। तो आपको क्या करना है, आपको निमित्तों पर हावी नहीं होना है, बल्कि निमित्तों से अपने आप को प्रोटेक्ट करना है, बचाना है। निमित्त मीन्स कॉसेस, कारण। तो जो भी उस गुस्से के, एंगर के कारण हैं, उन कारणों से बचना है। ठीक है, अब हमको इतना तो समझ में आ गया, क्योंकि हम बड़े इंटेलिजेंट पर्सनालिटी हैं, बहुत जल्दी समझ में आ रहा है। समझ में आ रहा है ना सबको? बताते जाना, इशारा करते जाना, वरना हमको पता नहीं कि आपको समझ में आ रहा है। सुनाई तो दे रहा ना ठीक से? हाँ, चलिए आगे चलते हैं। तो अब हमको सबसे पहले फोकस करना है कॉसेस पर। तो उसके कारण बस हैं दो, या मानो तो केवल एक। गुस्से के कारण है केवल एक। ऐसा कैसे हो सकता है? हमारे पास तो सैकड़ों कारण है, हम किसी भी चीज को लेकर गुस्सा हो सकते हैं, लेकिन गुस्से का कारण केवल होता है एक, वो होती है अपेक्षा। क्या होती है? एक्सपेक्टेशन। जहाँ जहाँ हमारी अपेक्षा होती है और उस अपेक्षा की जब उपेक्षा होती है तो हमको गुस्सा आता। समझ में आ रहा? आपने कुछ एक्सपेक्ट किया कि आज हमको ये मिलना चाहिए, वो नहीं मिला तो आपको गुस्सा आएगी। अब जितने भी आपको गुस्से आज तक आपने किए हैं, चाहे वो मम्मी से गुस्सा किया हो, वाइफ से गुस्सा किया हो, फ्रेंड से गुस्सा किया हो, नौकर पे गुस्सा किया हो या मालिक पर गुस्सा किया हो, सबके रीजंस पर आप जाके देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि कॉज is one, केवल एक है, उसका नाम अपेक्षा है। हमारी अपेक्षाएँ बहुत सारी होती हैं और वो पूर्ति नहीं हो पाती है, वो पूरी नहीं हो पाती है तो हम तमतमाने लगते हैं, हमें गुस्सा आने लगता है।
और गुस्सा का परसेंटेज कितना होगा? गुस्से का परसेंटेज होगा सामने वाले को देखकर। क्या होगा? गुस्से का परसेंटेज कितना है? गुस्से का परसेंटेज पानी के टेम्परेचर कितना जाएगा? जितनी गैस की ताकत होगी। वैसे ही यहाँ पर होगा कि गुस्सा कितना आएगा? गुस्सा आपको केवल उतना आएगा जितना सामने वाला है। मतलब एग्जाम्पल समझना, आप यहाँ से जा रहे थे, ठीक है, और सामने आपने देखा कि बहुत सारा कांच पड़ा हुआ है। अब कांच गिराया किसने? पहले तो आप ढूंढते हैं, गुस्सा तो आ गया, ठीक है, लेकिन अब गुस्से का परसेंटेज डिसाइड करने के लिए क्या देखना? अगर मानो, हाँ बेबो भैया फिर से, ठीक है, मानो बेबो भैया जा रहे थे रास्ते से और उनको ये पता चला कि ये कांच किसने गिराया, और ये कांच गिराया है मानो इनकी वाइफ ने, तो गुस्से का पारा ज्यादा होगा कम होगा? डिसाइड करो आप लोग, आप लोग ज्यादा जानते हैं इनको, कितना रहेगा?
वाइफ वाइफ का
ज्यादा होगा।
ज्यादा होगा। और वहीं पता चल जाए कि यही मम्मी ने गिराया है तो टेम्परेचर कम होगा, और यही पापा ने गिराया तो क्या होगा?
हो गई नहीं गुस्सा।
टेम्परेचर नील हो जाएगा। तो ये क्या दिखा रहा है? ये दिखा रहा है कि हमारी कंडीशंस डिपेंड करती हैं कि हमारा कषाय कितनी आएगी। मतलब कषायें जो हैं वो निमित्तों पर अधीन होती हैं, बिना निमित्तों के वो नहीं आती, वो परसेंटेज में आती हैं। आप गुस्सा नहीं हो ना, अक्षमा का दिन है। <laughs> तो परसेंटेज में वो डिसाइड करना, क्या डिसाइड करता है कि हम कहाँ खड़े हुए हैं। तो इसलिए आचार्यों ने अच्छी तरह समझाया कि जहाँ भी तुम खड़े हुए हो तुम अपना अतीत देखो। आज जहाँ खड़े हो बस उसको मत देखो, आज जहाँ खड़े हो उसे ही मत जानो, बल्कि ये जानो कि हमारी त्रिकालिकता क्या है। अरे हम कहाँ कहाँ घूमकर आए हैं, किस किस पर गुस्सा किया है और क्यों गुस्सा किया है, मात्र इसलिए क्योंकि हमारी उससे बनी नहीं, हमारी एक्सपेक्टेशंस उसने पूरी नहीं कर पाई, उसने हमारी अपेक्षाओं को नहीं भर पाया, हमारी अपेक्षाएँ इतनी थी और सामने वाले की ताकत इतनी थी, वो क्या करता। आज दुनिया में सब कोई नाराज है, किससे? भगवान से। क्यों? सबको धनवान बनना था और बेचारा बना गरीब, तो नाराजगी किस पे है? भगवान पे। ऊपर देखता है और परेशान होता है, चिल्लाता है, कभी-कभी तो मंदिर में जाकर भी चिल्लाने लगता है। टीवी सीरियल्स में आपने देखा होगा ना, वो मंदिर में गया और मंदिर में जाके बहुत तेज तेज घंटे बजाने लगा और बजाते बजाते एकदम तमतमाने लगा, भगवान पे नाराज हो गया कि भगवान ये क्या आपने मुझे जीवन दिया, इस जीवन से धिक्कार हो इस जीवन पे और आप देने वाले पर भी बहुत कुछ वो बोल देता है। लेकिन अच्छी तरह यदि वो समझे और वो जिनेंद्र भगवान के वचनों को जानता होगा और वो समझता होगा कि भाई वो मुझे बनाने वाले नहीं हैं, he is not a creator, मैंने खुद को बनाया है। जो मैं आज हूं, जहां मैं हूं, वहां मैं खुद को लेकर आया हूं। तो अब, अब गुस्सा कम हो रहा है। क्यों गुस्सा कम हो रहा है? क्योंकि अब उसे समझ में आ गया है कि ये गलती उनकी नहीं है, ये गलती मेरी है। तो अब वो स्वीकार करेगा। तो जब अपनी गलती स्वीकार करता है, इसी का नाम उत्तम क्षमा है। गुस्से नंबर, गुस्सा में दूसरे नंबर पर कौन है? माता पिता। अच्छा, मैं काला क्यों हुआ? इनकी वजह से। मैं मोटा क्यों हुआ? मम्मी की वजह से। मम्मी मोटी है तो हम मोटे हो गए। तो ये क्या चल रहा है? हमारा उन पर डिपेंडेंसी है, एक्सपेक्टेशंस हैं कि वो अगर अच्छे धनवान होते तो हम धनवान पैदा होते, वो अच्छे पढ़े लिखे एजुकेटेड वेल डेवलप्ड होते तो हम भी वैसे होते। तो हमारा उन पर डिपेंडेंसी होने के कारण हमारे गुस्से का कारण वो बनते हैं और उन्हें हमारा गुस्सा सहन करना पड़ता है। हम उन पर चिल्लाते हैं, हम बार बार उनको नीचा दिखाने का कोशिश करते हैं। क्यों? उसे क्या होगा? उससे हमारा रुतबा बढ़ रहा है, ऐसा हम फील करते हैं। लेकिन इससे होने जाने वाला कुछ नहीं, क्योंकि वो आपकी उत्पत्ति में निमित्त मात्र हैं। वास्तविकता में तो आप जहां से जन्म लेने वाले हो वो आपने डिसाइड किया था कि आप किस घर में जन्म लेने वाले हैं। आपने ही पूर्व में अतीत में ऐसे कर्मों को बोया जिन कर्मों के फल से आप जहां हो वहां पहुंचे हो। आपने ही सारा का सारा सॉफ्टवेयर डिजाइन किया और अब उसके बाद जब सामने सब रिजल्ट दिख रहा है तो एग्जाम्पल में दूसरों को गुस्सा दिखाई जा रही है, दूसरे को आंख दिखाई जा रही है। तो हमको पहला तो माफी किसको करनी है? भगवान के साथ, कि भगवान आपकी गलती नहीं, गलती हमारी है। दूसरे नंबर पर अपने मम्मी पापा के प्रति गुस्सा निकाल देना है। बहुत सारी लेडीज को गुस्सा है, क्यों? यही घर मिला था, कहीं और कर सकते थे हमारी शादी, यही पतिदेव मिले थे, यही घर मिला था, यही सासू माँ मिली थी। अरे थोड़ा अच्छे से देख लेते, थोड़ा अच्छे से कर लेते, थोड़ा और जानकारी ले लेते तो हम अच्छी जगह पहुंच जाते। ऐसी गुस्सा सबको हो सकती है। तो हम आपके सामने एक छोटा सा एग्जाम्पल रख देते हैं। आपने एक कहानी तो सुनी होगी सीता की, सुनी कि नहीं सुनी सबने? सुनी ना? तो उसके पिताजी एक राजा थे और राजा के साथ साथ उनके पास बहुत सारे ज्योतिषी थे, उनके पास बहुत सारे तंत्र मंत्र के ज्ञाता लोग थे। उन्होंने सीता की सारी कुंडली मिलवाई, सारी कुंडली मिलवाई, ठीक है, सारी के सारी चीजें डिसाइड की गई, बड़े अच्छे मुहूर्त निकाले गए, सारी की सारी परिस्थितियों को अनुकूल बनाने की कोशिश की गई। उन्होंने सारी कोशिश की, बड़ा अच्छा महल देखा, बड़े अच्छे राजा महाराजा के पुत्र देखे, बड़ी अच्छी सासू माएं देखी, सब देखकर कंडीशन एकदम फिलअप की थी, सब कुछ किया, लेकिन लास्ट में रिजल्ट क्या रहा ये आपके सामने है।
कि जैसे ही वो घर में आई, थोड़े से समय घर में रही और उसके बाद उन्हें घर छोड़ना पड़ा। मतलब क्या? मतलब यह कि आपके माता पिता आपको अच्छा घर दे सकते हैं, लेकिन उस घर में रह पाएँगे या नहीं, ये आपके कर्म डिसाइड करेंगे। ठीक है? आपके माता पिता एक अच्छा पति, एक अच्छा ससुर, एक अच्छी सास ढूंढ कर दे सकते हैं, लेकिन वो आपके साथ अच्छा बिहेव करेंगे या नहीं करेंगे या आपके कर्म डिसाइड करेंगे। इसीलिए आपको अच्छी तरह सतर्क बनकर रहना है कि यहाँ जो कुछ भी घटित हो रहा है वो सब मेरे ही द्वारा किए गए अतीत के कर्मों का उदय है। समझ रहे हैं नीतीश भैया? उदय शब्द याद है? तो कर्म का उदय है, तो उस कर्म के उदय में हम परेशान हो रहे हैं। करने वाला कोई नहीं, करने वाला यदि कोई बाहर वाला होता तो हमें गुस्सा आता, लेकिन जब हमें समझ में आ रहा है कि बाहर करने वाला कोई नहीं है, it's me, हमने खुद वो सब कुछ किया है, इसलिए अब गुस्सा धीरे धीरे अपने आप पारा कम होने लगता है। जब मैंने कुछ किया है, सब कुछ मैंने ही किया है, बाहर वाले ने कुछ किया ही नहीं है, तो फिर गुस्सा किस पे आएगा और गुस्सा क्यों आएगा? तो गुस्सा धीरे धीरे अपने आप कम होने लगता है। जहां जहां अपेक्षाएं हैं वहां पर अपेक्षाओं की पूर्ति होती है तो आनंद आता है। क्या होता है? जैसे आपने सोचा कि हमारी बहू आएगी और हमारे अनुसार चलेगी, ठीक है, आपका माइंडसेट है कि हमारी बहू आएगी और हमारे अनुसार चलेगी, लेकिन उस बहू ने आते ही एक स्टेप आपके मन के विपरीत कर दिया, एक काम, ज्यादा नहीं किया अभी, मात्र एक, तो आपका गुस्सा आना शुरू हुआ। कहेंगे कुछ नहीं, क्योंकि हम लोग बहुत एजुकेटेड लोग हैं, ऐसे कैसे लड़ने लगते किसी से, तो हम कुछ नहीं कहेंगे, लेकिन वो गुस्से के अकाउंट में भरा जा रहा है कि जिस दिन मौका आएगा बताएंगे, ठीक है। फिर धीरे धीरे नेक्स्ट स्टेप पर बढ़ते हैं, कोई फिर इंसिडेंट हुआ, फिर उसने कोई गलती की, वो गलती है या नहीं है वो आप मत डिसाइड करो। वो क्या हो रहा है कि हमारी एक्सपेक्टेशंस पर खरी नहीं उतर रही है, हम जो चाह रहे थे वो वो नहीं कर पा रहा है, बस इतने ही कारण है ना। तो वो हमारे अनुसार नहीं चल रहा है, इसलिए वो कारण में दो, तीन, चार, कितने माफ करोगे? कितने खून माफ? सौ तक। <laughs> नहीं, सौ तक तो बहुत हो जाएगा। कितना माफ करते हैं?
सात बोला मैंने।
सात, आठ, दस, बस। दस के बाद बस, इससे ज्यादा अब नहीं। और एक दिन भांडा फूट जाता है और एक दिन गुस्सा उबल जाता है और फिर हम अपने आप को रोक नहीं पाते, और फिर उस दिन जमकर एक एक चीज को याद कर करके क्या करके एक एक चीज को बड़ी अच्छी मेमोराइज करके, मतलब आपके कैलेंडर पे लिखा होता है, क्या लिखा होता है? इतने बजे इस व्यक्ति ने इस जगह हमसे ऐसा कहा था, ठीक है, आपको याद है? हाँ, एक गलती। इतने बजे इस व्यक्ति ने मैसेज में हमको ये लिखा था, आपको याद है? ठीक। इस बर्थडे पर इस व्यक्ति ने हमारा स्टेटस नहीं लगाया था, आपको याद है? हाँ याद है। वाह, आपकी मेमोरी पावर तो बहुत गजब की है, आपको सब कुछ याद है। क्यों याद है? क्योंकि आपकी एक्सपेक्टेशंस की धज्जियाँ उड़ा दी गई हैं। आपकी अपेक्षाओं की सारी उपेक्षाएँ जहां जहां हुई हैं वहां वहां आपकी याददाश्त मजबूत हो जाती है, क्योंकि आपको अनुभव है अनादिकाल से संसार में घूमने का। तो क्या करना, ऐसे ही घूमते हैं, यहाँ लड़ेंगे नहीं तो प्रेम बढ़ेगा कैसे? इसलिए लड़ लड़कर हम अपनी कषायों को बढ़ाते चले जाते हैं और उसे नाम देते हैं कि लड़ने से प्रेम बढ़ता है। तो क्या हो रहा है, धीरे धीरे कषायों का अमाउंट बढ़ रहा है। जैसे जैसे कषायों, कषायों का अकाउंट बढ़ेगा, अमाउंट बढ़ेगा, वैसे वैसे हमारा संसार बढ़ेगा। तो क्या करना, सबसे अच्छा उपाय है अपेक्षाएं कम करो। किसी से भी एक्सपेक्टेशंस कम करनी है, लिमिट करना है। पहले आपको सामने वाले को पहचानना है। आपको एक्सपेक्टेशंस क्या है, ये हमारा बेटा है, जिंदगी भर हमारा बेटा बन के रहे, ठीक है। आपका ये एक्सपेक्टेशंस एकदम गलत है। क्यों गलत है? कल उसका शादी होगा, जब वो शादी करेगा तो वही बच्चा दो भागों में बट जाएगा। 50% आपका बेटा है तो 50% किसी का हस्बैंड है, किसी का पति है। तो एक व्यक्ति को 50% जो आज तक 100% आपके प्रति स्नेह था, प्रेम था, आपके कामों को करने के लिए उसके लिए डेडिकेशन था, वो अब 50% डिवाइड होगा। आपको इसे स्वीकार करना पड़ेगा। यदि आप उसे स्वीकार नहीं करेंगे तो आप रोज रात को बैठकर इस बात पे विचार करेंगे कि ये बदल गया, और सब लोग ये कहना शुरू कर देते हैं कि जब से शादी हुई तब से ये छोरा गया। कहाँ गया? वो कहीं नहीं गया है। वो अपने आप को दो भागों में डिवाइड करना चाह रहा था, लेकिन वो कर नहीं पा रहा है, क्योंकि he don't know the process. उसको बेचारे को पता ही नहीं कि हमको कैसे डिवाइड करना है, how to maintain. उसे सिखाया ही नहीं गया लाइफ मैनेजमेंट, उसे सिखाया ही नहीं रिलेशन मैनेजमेंट, उसने सीखा ही नहीं बेचारे ना, वो क्या करे। तो वो कभी इस तरफ हावी होता है तो ये नाराज हो जाते हैं, इस तरफ हावी होता है तो ये नाराज हो जाते हैं। कंडीशन में वो बेचारा फंस जाता है। तो हमको क्या करना है, हमें अच्छी तरह बहुत सुंदर तरीके से इस चीज को सीखना है और सिखाना है कि हमारे एक्सपेक्टेशंस क्या हैं और उन एक्सपेक्टेशंस को किस परसेंटेज में कहां तक लेकर जाना। जिस दिन बेटे की शादी फिक्स हुई, रोका हुआ, उसी दिन आपकी एक्सपेक्टेशंस 50% पर आ जानी चाहिए। और जिस दिन उसके एक नई संतान की उत्पत्ति हुई, आप 25 परसेंट पर आ जाओ, वरना आपको हमेशा नाराज़गी बनी रहेगी। तो नाराज़गी कम करने का तरीका क्या है? पहले कंडीशंस देखो, ये कहाँ हैं हम। उस कंडीशन को देखने के बाद उस इन्वायरमेंट को अच्छी तरह ऑब्जर्व करो कि इन्वायरमेंट क्या है, हम कहाँ हैं, किसके साथ हैं, और फिर उसके बाद अपनी एक्सपेक्टेशंस को समझकर अपने आप को कंट्रोल में लाने की कोशिश करनी। दूसरा उपाय क्या है? दूसरा उपाय यह है वस्तु के स्वरूप को समझना। वस्तु के स्वरूप को समझना मतलब ऐसा भी होता है। कैसे होता है? कभी-कभी हमारी कोई गलती नहीं होती, फिर भी सामने वाला आके हम पे ही गुस्सा दिखाता है। हमने तो कोई गलती की नहीं थी, फिर भी इन्होंने गुस्सा किया, ऐसा क्यों होता है? तो ऐसा भी होता है। क्यों होता है? तो हमें वस्तु के स्वरूप को पहचानना है। वस्तु का स्वरूप मतलब हमारा पास्ट एंड हमारा present, it's depend on everything. किस पर डिपेंड है? हमारे पास्ट पर। तो हमारा जो प्रेजेंट है उसमें अतीत का भी बहुत सारा परसेंटेज है। ऐसा हमारे साथ ही नहीं, ये सबके साथ है। तो अकेले इनको गुस्सा आता ऐसा नहीं, इनका अतीत में ये कहाँ से आए हैं, वो कितना परसेंटेज में गुस्सा लेकर आए हैं, ये डिसाइड करेगा कि वो अभी कितने हम्बल हो पाएँगे। जितना उनके अंदर परसेंटेज में पहले का अतीत का पाप कर्म कषाएँ भरी हुई हैं, वो कहाँ जाएँगी? आपको इस चीज को स्वीकार करना पड़ेगा। इसे स्वीकार करने वाला सबसे सुंदर एग्जाम्पल है हमारे सामने भगवान पार्श्वनाथ। दस भवों तक एक आदमी उनको परेशान करता रहा और वो दस भवों तक सहते रहे। क्यों सह रहे हैं? उन्हें पता है कि कहीं ना कहीं कमी अभी मेरे अंतरंग में है। यदि मेरे अंदर में कोई कमी ना होती तो सामने वाले को गुस्सा करने का रीजन ही नहीं मिलता। उसे रीजन मिला ही है मतलब हमारे अंदर ही कोई ना कोई कमी मौजूद है। और जब उन्होंने उस कमी को पकड़ लिया तो लास्ट भाव में हाथों पे हाथ रख के बैठ गए और कमट से कहते हैं कि आओ कमट, अब तुम में जितनी ताकत है बरसा लो। और कमट ने पत्थर, ओले, सोले, सुंड, मुंड जितना कुछ करना था उसने सब किया और आखिर में कमट हार गया और पार्श्वनाथ अपने स्थान से पांच हजार धनुष ऊपर जाकर विराजमान हो गए। जब उन्हें ऊपर उठता देखा तो कमट घबरा गया कि ये क्या हो गया। तो पार्श्वनाथ कहते हैं, तुमसे मेरे कर्म कटे, मुझसे तुम्हें क्या मिला? तुम्हारे गुस्से ने मेरे सारे कर्मों का नाश कर दिया, तुम्हारे गुस्से ने मेरे जीवन को सुंदर बना दिया, तुम्हारे गुस्से ने मुझे सहनशील बना दिया। कहते हैं कि अगर यहां पर कमट गुस्सा नहीं करता या कमट उपसर्ग नहीं करता तो हो सकता था भगवान को एक हजार साल लग जाते।
यद्यपि उनकी जो आयु है सौ वर्ष है तो सौ वर्ष में हो सकता था उन्हें और समय लग जाता, लेकिन कितने दिन में काम हो गया? जो काम भगवान बाहुबली को एक साल में लगा, जित जिस काम के लिए आदिनाथ भगवान को एक हजार साल लगे, उसे भगवान पार्श्वनाथ ने मात्र छह दिन में कर दिया। सातवें दिन केवल ज्ञान हो गया। तो सातवें दिन केवल ज्ञान में कारण कौन बना? कमट बना। तो इसलिए जब सामने वाला कोई बरसे तो हमको बहुत अच्छी तरह ये याद रखना है कि हमारी सहनशीलता की आज परीक्षा है। क्यों? क्योंकि क्षमा शब्द कहता है, क्षमा बना कैसे है? तो संस्कृत की एक धातु है क्षमु, मतलब सामर्थ्य, सहनशीलता। माफी नहीं है क्षमा का अर्थ, क्षमा का अर्थ है सहनशीलता। आपके अंदर कितनी सहनशीलता है कि आप कितना सामने वाले को माफ करने की शक्ति रखते हैं, कितना उसको सहन कर सकते हैं और कितना उसके द्वारा किए गए कार्यों को आप अपने ऊपर झेल सकते हैं। तो भगवान पार्श्वनाथ ने अपना उद्देश्य और लक्ष्य पूरा किया। तो एक स्टेप हम सेल्वेशन की ओर बढ़े, एक लक्ष्य, एक कदम हम सेल्फ प्यूरिफिकेशन की ओर बढ़े। तो सबसे पहला क्या समझे? क्षमा। मतलब क्षमा मतलब माफ करना। क्या करना? एक्सपेक्टेशंस को कम करना। ठीक है, बस एक ही कारण है। अब आप जब भी जहां गुस्सा आने की बात बनी ना, सुबह उठे मॉर्निंग में और टूथपेस्ट खोला और देखा तो खाली है। अब क्या होगा? किस पे गुस्सा? जिसने उसको रखा है। अगर वो मम्मी ला की तो मम्मी पे गुस्सा है, कोई सर्वेंट या मेड लाए है तो उस पे गुस्सा है, जो लाया है उस पे गुस्सा है। आप उस समय तुरंत ध्यान रखो कि भाई इस पर गुस्सा नहीं करना है। गुस्सा अगर हम यहाँ पर करेंगे तो एक नई कंडीशन हम क्रिएट करेंगे, क्योंकि हम फिर से एक नया कर्म के अकाउंट को भरते चले जाएंगे, बाद में फिर गुस्से के कारण मिलेंगे, तो ये रिलेशनशिप बढ़ता चला जाएगा। हमको इस बॉन्डेशन को तोड़ना है, इसलिए गुस्सा नहीं करना है। गुस्से से बचने का उपाय यही है, अपनी एक्सपेक्टेशंस को कम करो, बार-बार अपने आप को याद दिलाओ कि हम एक आत्मा हैं और हम कैसी आत्मा हैं? हम शांत आत्मा हैं। अभी हम नेक्स्ट एपिसोड में जब सामायिक करेंगे तो शांत आत्मा को बार-बार याद करके अपने आप को शांत बनाने का कोशिश करेंगे। उत्तम क्षमा धर्म की जय, दशलक्षण महापर्व की जय। चलिए अब हम सामायिक की ओर चलते हैं।